हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं class 12 की political science का, जो हमारा चैप्टर नंबर सेकंड है वर्ल्ड वाली बुक से। इस बुक में आपका जो सेकंड चैप्टर है दो ध्रुवीयता का अंत, इस चैप्टर को हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। THE END OF BIPOLARITY इसको कहा जाता है। और आपके 2022-23 के जो Latest syllabus है एक बार आप उसको देख लीजिए, इसमें आपके ये चैप्टर दिए हुए हैं। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ समझनी है कि आपका जो चैप्टर 1 है शीतयुद्ध का दौर, यानी कि The cold war era, ये चैप्टर तो डिलीट कर दिया गया है, लेकिन आपको ये चैप्टर ज़रूर देखना है और ज़रूर समझना है, क्योंकि चैप्टर 1 और चैप्टर 2 जो है दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है। अगर आप चैप्टर 1 को अच्छे से समझोगे तो चैप्टर 2 आपको बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा, कुछ भी नया नहीं लगेगा। लेकिन अगर आप चैप्टर 1 को नहीं पढ़ रहे हो, उसको मिस कर रहे हो, सीधा चैप्टर 2 को डायरेक्ट चैप्टर 2 पे आ रहे हो, तो आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी नई लगेगी जो आपको समझ में नहीं आएगी। तो मैं आप सभी से कहना चाहता हूँ कि मैं चैप्टर 1 का वीडियो जो लास्ट ईयर मैंने बनाया था उसका लिंक दे देता हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जाइए, वहाँ पे देख लीजिए पहले वो चैप्टर 1। जब चैप्टर 1 को समझ लोगे तो उसके बाद चैप्टर 2 देखना है आपको, ठीक है, THE END OF BIPOLARITY, क्योंकि इसमें 2-3 टॉपिक जो हैं वो नए जुड़े हैं, बाकी तो सारा NCERT वाला है। लास्ट ईयर की वीडियो अगर आप देख सकते हैं तो वहाँ पे देख लो, सेम जो अभी मैं आज इस वीडियो में पढ़ाऊंगा वो लास्ट ईयर भी पढ़ाया है, क्योंकि चैप्टर जो है जो इस साल आपका चैप्टर 2 है वही सेम लास्ट ईयर भी था, बिल्कुल भी परिवर्तन नहीं हुआ है, कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, ठीक है, सेम है सारे टॉपिक। और telegram group को ज्वाइन कर लो, class 12 E S P new group नाम से हमारा टेलीग्राम पे ग्रुप है, वहाँ पे जुड़ जाइए, सारी अपडेट आपको मिल जाएगी, ठीक है। अगर आपको कुछ डाउट हो, कुछ पूछना हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, Eklavya Study Point ये मेरा यूज़र नेम है और मेरा नाम है सत्येंद्र प्रताप। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और वीडियो में देखिए हम 3 4 5 6 7 मेन टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं, तो इन टॉपिक को देख लेते हैं, जैसे कि बर्लिन की दीवार का गिरना, फिर सोवियत प्रणाली क्या है, सोवियत संघ का विघटन कैसे हो गया, विघटन के परिणाम क्या हुए, शॉक थेरेपी से क्या अभिप्राय है, संघर्ष और तनाव वाला टॉपिक पढ़ेंगे, अमेरिका का वर्चस्व पढ़ेंगे, ठीक है, अ, खाड़ी युद्ध के बारे में पढ़ेंगे, 9/11 की घटना जो हुई थी उसके बारे में पढ़ेंगे, फिर अफगानिस्तान के बारे में पढ़ेंगे, ARAB SPRING के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। आपकी NCERT के अंदर देखिए, NCERT के अंदर आपको कौन सा टॉपिक नहीं मिलेगा, अमेरिकी वर्चस्व आपको सेकंड चैप्टर में नहीं मिलेगा, ये थर्ड चैप्टर में मिलेगा, याद रखना। खाड़ी युद्ध आपको सेकंड चैप्टर में नहीं मिलेगा, ये थर्ड चैप्टर में मिलेगा। 9/11 की घटना आपको सेकंड चैप्टर में नहीं मिलेगा, ये थर्ड चैप्टर में मिलेगा। तो ये थर्ड चैप्टर में थे, लेकिन अब ये आपके सेकंड चैप्टर में ऐड हो गए हैं टॉपिक, ठीक है। ARAB SPRING बिल्कुल नया टॉपिक है, आपको मिलेगा ही नहीं आपके NCERT के अंदर। अफगानिस्तान के बारे में भी आपको NCERT के अंदर डिटेल में नहीं मिलेगा, तो आपको ये ध्यान रखनी है। ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपको न्यू ऐड है एक तरह से, आप ये समझ सकते हो। तो सबसे पहले देखेंगे टॉपिक बर्लिन की दीवार, ठीक है। बर्लिन की दीवार क्या है, देखिए क्या था कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था, यानी वर्ल्ड वॉर 2 हुआ था, जो कि उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक चला था द्वितीय विश्व युद्ध।
तो ये जो वर्ल्ड वॉर सेकेंड था, इसमें क्या था, इसके बाद दो महाशक्तियां दुनिया के सामने आई थी। एक तरफ था यूएसए यानी कि अमेरिका, दूसरी तरफ था यूएसएसआर यानी कि सोवियत संघ, ठीक है। अब क्या हुआ कि यूएसए और यूएसएसआर के बीच में कंपटीशन था, दोनों एक दूसरे से आगे निकलना चाहते थे। तो इन्होंने क्या करा कि वर्ल्ड का, विश्व का बंटवारा कर दिया, दो हिस्सों में बांट लिया। यानी कि एक तरफ आप दो गुट कह सकते हो, ठीक है, एक पूर्वी गुट था और एक पश्चिमी गुट था। जो पूर्वी गुट था उसका जो मेन लीडर था वो यूएसएसआर था यानी सोवियत संघ था, और जो पश्चिमी गुट था उसका जो मेन लीडर था वो यूएसए यानी कि अमेरिका था। इस तरीके से इन्होंने दुनिया को बांट लिया। अब दुनिया को बांटा तो वो जो बॉर्डर है वो कहाँ पे है, तो इन्होंने कहाँ पे बांटा, जो यूरोप महाद्वीप है उसमें बांटा। तो यूरोप महाद्वीप में जर्मनी नाम का एक देश था, जर्मनी को दो हिस्सों में बांट दिया, जो कि बर्लिन उसकी राजधानी होती है। तो बर्लिन में एक दीवार खड़ी कर दी गई और उस दीवार को बर्लिन की दीवार कहा जाता है, जो कि 1961 में बनी थी। तो आप समझिए इस चीज़ को, ये आपको समझ में आया। देखिए जो बर्लिन की दीवार है, मान लीजिए ये बर्लिन की दीवार है, एक तरफ है पूर्वी, पूर्वी गुट जिसका कौन हेड कर रहा है, यूएसएसआर यानी कि सोवियत संघ। दूसरी तरफ है पश्चिमी गुट, पश्चिमी गुट का कौन अगुवाई कर रहा है, जो कि है यूएसए यानी कि अमेरिका। और बीच में एक दीवार है जिसको कहा जाता है बर्लिन की दीवार। आप दूसरे शब्दों में ये कह सकते हो कि जो पूर्वी गुट है इसको हम साम्यवादी दुनिया कह सकते हैं, और जो पश्चिमी गुट है इसको हम पूंजीवादी व्यवस्था या पूंजीवादी दुनिया कह सकते हैं, ठीक है। आप कैसे भी देख लो, Chapter 1 आप जब तक नहीं देखोगे तो आपको ये चीज़ें समझ में नहीं आएगी, Chapter 1 देख लोगे तो ये सब कुछ समझ में आएगा। तो ये आपको समझ में आया होगा। देखो अब बात कर लेते हैं सबसे पहले बर्लिन की दीवार के बारे में। तो बर्लिन की दीवार जो थी ये कब बनी थी, 1961 में बनी थी। ये दीवार जो थी पश्च-, ये दीवार पश्चिमी बर्लिन को पूर्वी बर्लिन से अलग करती थी, ये मैंने आपको बता दिया, जर्मनी के अंदर है ये। तो ये जो दीवार है ये पूंजीवादी विश्व और साम्यवादी विश्व के बीच में विभाजन का प्रतीक है। पूंजीवादी से मतलब यहाँ पे यूएसए वाले गुट से है और पश्च-, और साम्यवादी से मतलब यहाँ पे यूएसएसआर से है। क्या था भाई, इस दीवार की जो लंबाई थी वो थी 150 किलोमीटर और ये कितने वर्षों तक खड़ी थी, 28 वर्षों तक। और 9 नवंबर 1989 को ये दीवार जो थी वो तोड़ दी गई थी। किसने तोड़ी थी, वहां की आम जनता ने तोड़ी थी, ठीक है। ये वाली जो स्टोरी मैंने आपको समझाई ये Chapter 1 के अंदर है सब कुछ। Chapter 1 देखोगे तो ये आपको ए टू जेड समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब बर्लिन की दीवार से क्वेश्चन क्या पूछा जाता है आपसे, शॉर्ट क्वेश्चन अगर आपसे पूछेंगे एक नंबर का क्वेश्चन, तो आपसे ये पूछ सकते हैं कि बर्लिन की दीवार कब बनी, तो आपको याद रखना है 1961 में। फिर ये पूछा जा सकता है कि कब गिराई गई, तो आपको याद रखना है 9 नवंबर 1989, या फिर आपको 1989 भी याद रख सकते हो। ये भी पूछा जा सकता है कि ये किसने गिराई थी, तो आपको बोलना है आम जनता ने गिराई थी। ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कितने वर्ष तक खड़ी थी, तो अट्ठारह वर्ष, अ, सॉरी अट्ठाईस वर्ष तक खड़ी थी, ठीक है। इस दीवार की लंबाई कितनी थी, तो 150 किलोमीटर थी, ये पूछा जा सकता है। ये भी पूछा जा सकता है कि ये दीवार जो थी वो किसके बीच में विभाजन का प्रतीक थी, तो आप कह सकते हो पूंजीवादी और प-, साम्यवादी जो गुट थे उसके बीच में विभाजन का प्रतीक थी, ठीक है।
आगे देखते हैं सोवियत प्रणाली। यहाँ से आपका टू मार्क्स का क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता था, इस बार देखते हैं एनुअल में आपका पैटर्न कैसा होता है, सैंपल पेपर से पता लगेगा, तो उसके आधार पे ये क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता है। तो सोवियत प्रणाली का मतलब क्या है, सोवियत सिस्टम क्या है? तो देखिए सोवियत प्रणाली से अभिप्राय है समाजवाद और समतामूलक समाज के आदर्शों पर आधारित साम्यवादी शासन। इसका मतलब क्या हुआ कि देखिए जो यूएसएसआर था, सोवियत संघ था, यहाँ पे किस चीज़ को ये वैल्यू देते, किसको बेहतर बताते थे? ये साम्यवाद को बेहतर बताते थे, ठीक है, ये समाजवादी व्यवस्था को बेहतर बताते थे। और ये किस चीज़ का विरोध करते थे? तो ये विरोध करते थे पूंजीवाद का, ठीक है। यहाँ पे जो यूएसएसआर में जो 1917 की क्रांति हुई थी, रूसी क्रांति जिसे कहते हैं, बोल्शेविक क्रांति भी कहते हैं, वो पूंजीवाद के विरोध में हुई थी। और वहाँ पे किस चीज़ को सराहा गया था? साम्यवाद, समाजवाद को, और समतामूलक समाज जहाँ पे सबको समानता मिले, ठीक है। और जो सत्ता होगी वो जो मतलब मेन जो निजी हाथों में यहाँ कुछ भी नहीं होगा, ठीक है, जो भी होगा सरकार के हाथों में होगा, यानी राज्य के हाथों में होगा। तो इस तरीके की चीज़ें थी सोवियत प्रणाली में। अब बात करते हैं कि सोवियत संघ के बारे में थोड़ा समझते हैं कि सोवियत संघ क्या है, इसकी इसकी शुरुआत कैसे हुई, क्या व्यवस्था है, इसको समझते हैं। तो देखिए ये जो मैंने आपको यहाँ लिख रखा है ना, आप इसको शॉर्ट में लिख सकते हैं अपने साथ के साथ, ताकि आपके नोट्स तैयार हो जाएंगे। तो देखिए 1917 में रूस में समाजवादी क्रांति हुई, जिसको बोल्शेविक क्रांति भी कहते हैं, याद रखना कई बार बोल्शेविक क्रांति भी लिखा आएगा तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। कब हुई थी क्रांति? 1917 में हुई थी। इसमें किस चीज़ का विरोध किया गया था? तो अभी मैंने आपको बताया कि इसमें पूंजीवादी व्यवस्था जो थी उसका विरोध किया गया था। ये क्रांति जो थी इसमें समाजवाद और समतामूलक समाज के आदर्शों पर आधारित थी, यानी यहाँ पे समाजवाद को बेहतर बताया गया था और समतामूलक समाज चाहिए था, यानी समाज एक ऐसा जहाँ पे सभी को समानता के अधिकार मिले हों, ठीक है, और राज्य का, राज्य के हाथ में होती है वहाँ पे सत्ता। इसके नायक कौन थे? ये जो समाजवादी क्रांति थी 1917 की, इसके नायक कौन थे? तो व्लादिमीर लेनिन थे। देखिए ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अब जो आपके पेपर में क्वेश्चन आएंगे वो हो सकता है काफ़ी डीप पूछे, पहले इतने डीप नहीं पूछे जाते थे लेकिन अब पूछे जा सकते हैं। तो व्लादिमीर लेनिन ये नाम आपको याद रखना है, ये इस क्रांति के नायक थे। कभी पूछा नहीं गया क्वेश्चन तो आपके पेपर में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। इसके बाद देखिए ये जो व्लादिमीर लेनिन थे, ये इन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना भी की थी, तो ये कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक भी थे, क्रांति के नायक भी थे, यानी क्रांति के हीरो भी थे, मेन लीडर भी थे, और इन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना भी की थी। और आपको पता है कि यूएसएसआर जो था, यानी कि सोवियत संघ जो था, यहाँ पे कम्युनिस्ट पार्टी का शासन था और लगभग सत्तर सालों तक इस कम्युनिस्ट पार्टी ने यहाँ पे शासन किया था। और एक चीज़ और आपको पता होगा कि सोवियत संघ में एक ही पार्टी का शासन था, यानी वहाँ पे कम्युनिस्ट पार्टी के अलावा कोई दूसरी पार्टी को शासन करने का अधिकार ही नहीं था, यानी केवल एक ही पार्टी रहेगी जो कि कम्युनिस्ट पार्टी है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है।
इसके बाद क्या हुआ कि इस क्रांति के परिणाम स्वरूप समाजवादी सोवियत गणराज्य, जिसको हम Union of Soviet Socialist Republic, यानी कि जिसको शॉर्ट में हम यूएसएसआर कहते हैं या फिर हिंदी में समाजवादी सोवियत गणराज्य कहते हैं, इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दो तीन चीज़ें याद रखनी है जो कि बिल्कुल दिमाग में बिठा लो, लिख सकते हो कि रूसी क्रांति कब हुई, आप कहोगे 1917 में हुई, ठीक है। किस चीज़ का विरोध किया गया था, तो आप कहोगे पूंजीवादी व्यवस्था का विरोध किया गया था। आपसे अगर ये पूछे कि बताओ किस चीज़ को इसमें बेहतर माना गया था, तो समाजवाद और समतामूलक समाज के आदर्श जो थे इसको बेहतर माना था। नायक कौन था, तो आप बोलोगे व्लादिमीर लेनिन इसके नायक थे। कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने करी थी, तो ये भी आप कहोगे व्लादिमीर लेनिन जो थे इन्होंने ही कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना करी थी। और क्रांति के बाद किस चीज़ का आ, किसकी स्थापना हुई थी, तो आप कहोगे यूएसएसआर की स्थापना हुई थी, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। इसके बाद बात करते हैं दूसरी दुनिया। कई बार आपसे पेपर में पूछ लेते हैं बताइए दूसरी दुनिया से क्या अभिप्राय है। तो दूसरी दुनिया में देखो यहाँ पे समझिए कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था, इसके बाद पूर्वी यूरोप के देशों की राजनीतिक और सामाजिक व्यवस्था को सोवियत संघ की समाजवादी तर्ज पर ढाला गया था। देखो दूसरी दुनिया को इस तरीके से समझो, मान लीजिए ये बर्लिन की दीवार है, इधर से मैं डिवाइड कर देता हूँ, इधर जो है पूर्वी है, ठीक है, पूर्वी यानी यूएसएसआर वाला, इधर मान लीजिए पश्चिमी है, पश्चिमी मतलब यूएसए वाला। तो यू पश्चिमी में क्या था, पूंजीवाद था, आप सभी जानते हैं, और यहाँ पे क्या था, समाजवाद था, ये आप सभी जानते हैं, ठीक है। तो क्या हुआ कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद जो ये वाले देश थे, जो पूर्वी देश थे, इन सब देश, पूर्वी यूरोप के जो देश थे, इनकी जो राजनीतिक और सामाजिक व्यवस्था थी उसको सोवियत संघ के जो समाजवादी तर्ज है उस पर ढाल दिया गया। चाहे वो पहले किसी भी व्यवस्था में रहे हों, लेकिन दूसरे विश्व युद्ध के बाद जब दुनिया बट गई तो ये अब इन देशों को समाजवादी व्यवस्था को अपनाना था, इसके अलावा दूसरा ऑप्शन इनके पास नहीं था, ठीक है। तो ये वाली व्यवस्था थी यहाँ पे। तो इन्होंने क्या करा, इन वाले देशों ने, ज़्यादातर देशों ने समाजवादी व्यवस्था को अपना लिया था, और कुछ देश जो समाजवादी व्यवस्था में नहीं गए होंगे तो वो फिर बाद में गुट निरपेक्ष वाला जो टॉपिक है उसमें चले जाएंगे, ठीक है। गुट निरपेक्ष भी कुछ देश हो गए थे। इसके बाद क्या है कि देशों के इस समूह को दूसरी दुनिया के देश अथवा समाजवादी गुट या खेमे के देश कहते हैं। तो जो भी देश यूएसएसआर वाले खेमे में थे, यूएसएसआर वाले ग्रुप में थे, उनको क्या कहा जाता है, उनको दूसरी दुनिया का देश कहा जाता है, ठीक है। पहली दुनिया में एक तरह से अमेरिका वाले देश हो जाएंगे, दूसरी दुनिया में आपके कौन से हो जाएंगे, ये आपके सोवियत संघ वाले देश हो जाएंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको पहली दुनिया और दूसरी दुनिया में कंफ्यूजन नहीं होगी। पहली दुनिया आपसे पेपर में नहीं पूछा जाता, लेकिन दूसरी दुनिया आपसे पूछा जाता है, तो ये आपको याद रखना है। इस खेमे का जो नेता था, मेन जो लीडर था, वो कौन था, वो था समाजवादी सोवियत गणराज्य यानी कि यूएसएसआर, ठीक है, सोवियत यूनियन भी आप इसे कह सकते हो।
इसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भाई सोवियत प्रणाली की विशेषता बताओ, और ये पेपर में काफ़ी ज़्यादा आता है, इसको आप बिल्कुल लिख लो पॉइंट, इसको मैं आपको कहूँगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में आता है और लॉन्ग क्वेश्चन में आता है, ये भी याद रखना, शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे नहीं पूछा जाता ये कभी भी। सोवियत प्रणाली की विशेषता क्या थी? तो देखिए सोवियत प्रणाली जो थी इसमें पूंजीवादी व्यवस्था का विरोध किया गया था और समाजवाद के आदर्शों की ये प्रेरित थी, यानी समाजवादी व्यवस्था को अपनाया गया था, ठीक है। पहली तो विशेषता ये हो गई। दूसरा क्या था कि जो सोवियत प्रणाली थी यहाँ पे नियोजित अर्थव्यवस्था थी, यानी प्लान्ड, बिल्कुल प्लानिंग वाला था, सब कुछ प्लान था, पहले से प्लान था कि भाई ऐसे ऐसे होगा, ये होगा, जो भी सब कुछ प्लानिंग के तहत था, नियोजित अर्थव्यवस्था थी, ठीक है। इसके बाद क्या था, यहाँ पे एक विशेषता ये भी है कि यहाँ पे कम्युनिस्ट पार्टी का दबदबा था। मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था कि यहाँ पे केवल एक ही पार्टी को शासन का अधिकार था। जैसे भारत देश में बहुत सारी राजनीतिक पार्टियां हैं, नई नई पार्टियां बनाई भी जा सकती हैं, पर यहाँ पे ऐसा पॉसिबल नहीं था, ओनली एक ही पार्टी जो कि कम्युनिस्ट पार्टी, तो इसी का दबदबा था। इसके बाद देखिए अमेरिका को हमेशा टक्कर देता था सोवियत संघ, याद रखना, तो अमेरिका को टक्कर देता था तो इसका मतलब इसकी अर्थव्यवस्था जो थी वो क्या थी, विकसित थी। यहाँ पे जो संचार प्रणाली थी, कम्युनिकेशन की जो व्यवस्था थी वो बहुत ही बेहतरीन थी, उन्नत थी, यानी बेहतरीन थी, ठीक है। विशाल ऊर्जा संसाधन थे इनके पास, खनिज था इनके पास, तेल था इनके पास, लोहा था इनके पास, इस्पात था, यानी खनिज संसाधन इनके पास बहुत ज़्यादा थे। दूर दराज के, ये देखो ऐसे भी पूछ सकते हैं आपसे सोवियत प्रणाली की जगह यहाँ पे ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि सोवियत संघ की विशेषता बताइए, ठीक है। तो देखिए तो आपको वहां पे भी ऐसे ही पॉइंट लिखने हैं। इसके बाद है दूर दराज के इलाके में इनके जो आवागमन यानी कनेक्टिविटी जो थी वो बहुत बेहतरीन थी, चाहे आप कहीं भी चले जाओ, रोड वगैरह सड़कें वगैरह वहाँ पे कनेक्ट थी, ठीक है, तो ये बेहतर था। यहाँ पे अच्छा उपभोक्ता उद्योग था, उन्नत उपभोक्ता उद्योग, यानी कि जो यहाँ पे प्रोडक्शन होता था, जो यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग होती थी वो बहुत बड़े लेवल पे होती थी। यहाँ पे पिन से लेकर कार तक का निर्माण होता था, यानी पिन का मतलब है यहाँ पे ये एक मुहावरे की तरह है, पिन का मतलब यहाँ पे छोटी से छोटी चीज को ले से लेकर कार का मतलब बड़ी से बड़ी चीज तक, यानी छोटी से छोटी चीज से लेकर बड़ी से बड़ी चीज तक का निर्माण क्या होता था यहाँ पे होता था सोवियत संघ में, यूएसएसआर में, ठीक है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि इनका उपभोक्ता उद्योग था वो बहुत ही बेहतर था। इसके बाद है न्यूनतम जीवन स्तर, ठीक है, जो न्यूनतम जीवन स्तर था वो सुनिश्चित कर रखा था कि भाई लोगों को ये बेसिक सुविधाएं जो है वो तो मिलेगी मिलेगी, जो कि यहाँ पे सत्ता जो सरकार थी वो उनको प्रोवाइड कराती थी। यहाँ पे बेरोजगारी नहीं थी, तो ये एक प्लस पॉइंट हो जाएगा, बहुत अच्छा पॉइंट हो जाएगा। फिर क्या है कि यहाँ पे जो हेल्थ सर्विस थी, स्वास्थ्य सुविधाएं थी, वो इनको मिल जाती थी, चिकित्सा सुविधा मिल जाती थी जिसमें दवाइयाँ हो जाएगी, मेडिसिन वगैरह, डॉक्टर्स हो जाएंगे, ठीक है, ये सारी सुविधाएं इनको मिल जाती थी। एजुकेशन मिल जाती थी, यानी इनको शिक्षा मिल जाती थी यहाँ पे।
और मिल्कियत का प्रमुख रूप राज्य का स्वामित्व, उत्पादन के साधनों पर राज्य का नियंत्रण, यानी कि जो सत्ता होती थी, जो शासन होता था, उसमें राज्य होता था, जो सरकार होती थी उसके हाथ में सब कुछ होता था, राज्य का नियंत्रण होता था पूरी तरीके से। और एक चीज़ देखिए, जो जैसे कि हेल्थ सर्विस हो गई, एजुकेशन हो गई, ये इनको कम कीमत में मिल जाती थी, सब्सिडी में, रियायती दर में मिल जाती थी। तो ये कुछ सोवियत संघ की सोवियत प्रणाली की व्यवस्था जो भी है, इसके आप मुख्य विशेषता के रूप में आप ऐसे कुछ पॉइंट लिख सकते हैं। अब पॉइंट तो बहुत सारे बताए हैं, इतने सारे पॉइंट पेपर में नहीं लिखने हैं। अगर छः नंबर का क्वेश्चन आता है आपके पेपर में तो आपको केवल छः ही पॉइंट लिखने हैं, ठीक है, इतने सारे पॉइंट लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन आप समझ सारे पॉइंट लो। इसके बाद अगला क्वेश्चन बनेगा आपका कि सोवियत संघ के विघटन के कारण बताइए। अब देखो, सोवियत संघ में इतना बेहतरीन था सब कुछ, आप पढ़ रहे हो कि विकसित अर्थव्यवस्था थी, अच्छी संचार प्रणाली थी, इसके पास ऊर्जा संसाधन थे, नियोजित अर्थव्यवस्था थी, दूर दराज तक कनेक्टिविटी बहुत अच्छी थी, पिन से लेकर कार तक बनाया जाता था, बेसिक सुविधाएं लोगों को मिल गई थी, बेरोजगारी बिल्कुल भी नहीं थी, शिक्षा स्वास्थ्य सब कुछ था इनके पास। तो इतना बेहतरीन होने के बाद क्यों टूट गया सोवियत संघ, ठीक है, सोवियत यूनियन जो था वो क्यों टूट गया, इसका विघटन क्यों हो गया, ये क्वेश्चन आपके दिमाग में आता होगा। तो ये क्वेश्चन जो है ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो जो आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ ना, ये बिल्कुल दिमाग में बिठा लेना, पेपर में इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आते कभी भी, और यही क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे, तो इन क्वेश्चनों को बिल्कुल दिमाग में रखना, ठीक है। तो विघटन के कारण देखो, शुरू में देखो क्या था, सोवियत संघ में सब कुछ अच्छा था, लेकिन धीरे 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 जैसे जैसे समय बीतता गया सोवियत संघ की व्यवस्था जो थी वो बिगड़ती गई, ठीक है। बिल्कुल ध्यान रखिए, क्या हुआ कि जो सोवियत संघ था इसमें जो इनकी जो पार्टी थी कम्युनिस्ट पार्टी, वो बहुत ही बेकार होती गई, लोगों को की आकांक्षाओं को पूरा नहीं कर रही थी, बहुत सारी वहाँ पे कमियां आ गई थी, इसके कारण सोवियत संघ का विघटन हो गया। तो ये समझते हैं कौन कौन सी वो कमियां आ गई थी। तो देखो, नागरिकों की राजनीतिक और आर्थिक आकांक्षाओं को पूरा ना कर पाना, जो वहाँ की जो सरकार थी वो जान, वहाँ की जो जनता थी उसकी जो राजनीतिक और आर्थिक आकांक्षाएं इच्छाएं थी उसको पूरा नहीं कर पा रही थी। दूसरा पॉइंट क्या है कि सोवियत प्रणाली पर नौकरशाही का शिकंजा कसता चला जा रहा था। इसका मतलब क्या है, देखिए क्या था कि आपको पता है कि यूएसएसआर में एक ही पार्टी का शासन था जो कि कम्युनिस्ट पार्टी थी, इसको मैं शॉर्ट में सीपी लिख रहा हूँ, कम्युनिस्ट पार्टी। अब कम्युनिस्ट पार्टी में जो नौकरशाह थे, जो ब्यूरोक्रेट्स थे, इनका दबदबा बहुत ज़्यादा था, क्योंकि वहाँ पे कोई दूसरी पार्टी आ ही नहीं सकती, तो इनका दबदबा था, इनकी खूब चलती थी उसमें, तो जिसकी वजह से जनता को क्या होता था, नुकसान होता था। तो ये भी एक चीज़ कह सकते हो आप। फिर क्या है, कम्युनिस्ट पार्टी का अंकुश। देखो जहां पे भी, चाहे दुनिया का कोई भी देश हो, अगर वहां पे केवल एक ही पार्टी को शासन करने का अधिकार दे दिया जाए तो वो कहीं ना कहीं मतलब सत्तावादी हो जाएगा, निरंकुश हो जाएगी वो सरकार, ठीक है। तो वही यहाँ पे था कि कम्युनिस्ट पार्टी का बहुत ज़्यादा दबदबा था, वो जैसा चाहे वैसा कर सकती थी, तो जिससे जनता को फ़ायदा हो नुकसान हो ये नहीं देखते थे कम्युनिस्ट पार्टी के लोग, बस अपना फ़ायदा देखते थे। तो इसकी वजह से क्या था, सोवियत संघ का विघटन हुआ। फिर क्या है भाई, संसाधन इनके पास बहुत थे, ठीक है, अभी हमने पढ़ा था ना कि इनके पास संसाधन थे, याद रखो ये पॉइंट, ये आपको पता होगा, विशाल ऊर्जा संसाधन, इनके पास बेहतरीन संसाधन थे, लेकिन ये उसका सही इस्तेमाल नहीं कर पाए। संसाधनों को इन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा लगा दिया परमाणु हथियार में। क्यों? क्योंकि अमेरिका से, यूएसए से इनका कंपटीशन था। कंपटीशन में यूएसएसआर किसी भी मामले में पीछे नहीं रहना चाहता था, तो इसलिए उसने सारे संसाधनों को, ज़्यादातर संसाधनों को परमाणु हथियारों के उपयोग में लगा दिया। इससे क्या हुआ, इनको बाद में नुकसान हुआ। फिर क्या है भाई, प्रौद्योगिकी यानी कि टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी के मामले में ये अमेरिका से पिछड़ रहे थे। और एक चीज़ और, यहाँ पे क्या था कि ये अमेरिका से टेक्नोलॉजी के मामले में पिछड़ रहे थे, लेकिन यूएसएसआर जो था वो अपनी जनता को ये बता रहा था कि हम आगे बढ़ रहे हैं, हम पिछड़ नहीं रहे, बल्कि हम तो तरक्की कर रहे हैं। लेकिन बाद में जब जनता को पता लगा कि यूएसए यानी अमेरिका तो उनसे बहुत आगे निकल गया, ये तो पिछड़ गए, तो ऐसे में जनता को मनोवैज्ञानिक रूप से भी धक्का लगा कि हमारी जो सरकार है, जो हमारी सत्ता है, वो हमारे साथ धोखा कर रही है, तो इससे भी मतलब नुकसान हुआ। ठीक है, और टेक्नोलॉजी के मामले में पिछड़ तो रहे ही थे, ये भी पॉइंट बन जाएगा। फिर क्या देखो, अब यूएसएसआर जो है, सोवियत संघ जो है, इसमें पंद्रह गणराज्यों को मिला के बनाया गया था। याद रखिए, यूएसएसआर जो है अकेले एक देश से नहीं बना, पंद्रह गणराज्यों को, पंद्रह देशों को अलग अलग को मिला के बनाया गया। लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा जो चलती थी वो किसकी चलती थी, रूस की चलती थी। अब मान लीजिए पंद्रह लोगों का ग्रुप है, उसमें से एक ही एक ही व्यक्ति की ज़्यादा चलेगी तो बाकी चौदह को इग्नोर महसूस होगा, इग्नोरेंस की हमें इग्नोर किया जा रहा है, या फिर हमें वो वैल्यू नहीं दी जा रही जो एक को दी जा रही है। तो वही हो रहा था यहाँ पे कि रसिया जो था वो सबसे ताकतवर और सबसे महत्वपूर्ण था, इसको ज़्यादा वैल्यू मिलती थी, तो बाकी को अच्छा फील नहीं होता था। तो इसकी वजह से भी इनके बीच में क्या था, इनके बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग या फिर दरार या फिर जो भी मतलब व्यवस्था बिगड़ रही थी, ये वाली समस्या आ रही थी। ठीक है, इसके बाद देखो मिखाइल गोर्बाचेव, मिखाइल गोर्बाचेव जो थे ये आए तो थे सुधार करने के लिए, और ये कम्युनिस्ट पार्टी के भी थे। अब क्या हुआ कि मिखाइल गोर्बाचेव ने देखा कि भाई अमेरिका बहुत आगे निकल गया, हम तो पीछे हो गए, हम मतलब काफ़ी पिछड़ रहे हैं हर मामले में। तो ऐसे में इन्होंने सोचा कि हम क्या करते हैं, सोवियत संघ में कुछ सुधार कर देते हैं। मिखाइल गोर्बाचेव सोवियत संघ में सुधार करने के लिए आए थे, लेकिन जो जनता थी उन, उनको ये तो पता था कि ये है तो ये कम्युनिस्ट पार्टी का ही आदमी, उनको उस पर भरोसा नहीं था। ठीक है, उसने कहा, मिखाइल गोर्बाचेव ने कहा कि भाई ये ये हम परिवर्तन करेंगे, ये सुधार करेंगे, व्यवस्था ठीक हो जाएगी। लेकिन लोगों को चाहिए थी बिल्कुल जल्दी, और जो बिगड़ी हुई व्यवस्था होती है उसको सुधारने में वर्षों लग जाते हैं। अब रातों रात तो सुधरेगी नहीं व्यवस्था, तो इनके सुधारों का भी विरोध हुआ और इनकी कम्युनिस्ट पार्टी के लोगों ने इनका विरोध करना शुरू कर दिया और इनके सुधारों की नीति उल्टी पड़ गई। ठीक है, यानी कि और ज़्यादा बिगाड़ दिया इन्होंने। इसके बाद क्या है कि अर्थव्यवस्था जो थी वो गतिरोध हो गई थी, उपभोक्ता वस्तुओं की कमी होने लगी। देखिए रसिया सॉरी यूएसएसआर जो था ये क्या कर रहा था, ये पहले एक्सपोर्ट करता था, मतलब इनके पास इतनी सारी उपभोक्ता वस्तुएं थी कि ये बाहर बेच देते थे, लेकिन अब ऐसी स्थिति आ गई थी कि इनको खुद भी खरीदनी पड़ रही थी चीज़ें। तो आप समझिए अर्थव्यवस्था इनकी कितनी कमज़ोर हो रही थी। इसके बाद देखिए राष्ट्रवादी भावना और संप्रभुता का इच्छा का उभार, यानी लोगों के अंदर राष्ट्रवादी भावना आ रही थी और वो कम्युनिस्ट पार्टी के बुरे शासन से बहुत ज़्यादा त्रस्त थे, दुखी थे और वो इससे निकलना चाह रहे थे। फिर क्या है, सोवियत प्रणाली का सत्तावादी होना, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ पॉइंट, यानी सोवियत प्रणाली जो थी वो सत्तावादी हो गई थी। सत्तावादी का मतलब क्या होता है ये समझ लीजिए, ये गहरा मतलब है इसका। सत्तावादी का मतलब होता है कि जब सरकार तानाशाह हो जाए, केवल अपना फायदा देखे, ठीक है, अपना फायदा, सरकार में बैठे लोग जब केवल अपना फायदा देखें और जनता का फायदा ना देखें तो ऐसी सरकार को सत्तावादी सरकार कहेंगे, यानी अपना अपना फायदा। तो यहाँ की जो सरकार थी वो सत्तावादी हो चुकी थी, जनता को बहुत दिक्कतें हो रही थी लेकिन कोई जनता की सुनने वाला था नहीं। फिर जो कम्युनिस्ट पार्टी थी जिसका यहाँ पे शासन था, कम्युनिस्ट पार्टी, ये जनता के प्रति जवाबदेह नहीं थी, ये भी एक रीज़न है। तो इतने सारे पॉइंट जो हैं जो इसके विघटन के कारण बनेंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिए, पेपर में छः नंबर का अगर क्वेश्चन आता है लॉन्ग क्वेश्चन, तो आपको केवल छः पॉइंट लिखने हैं, ज़्यादा नहीं लिखने, इस चीज़ को ध्यान रखिए, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आपके पेपर में आता है सोवियत संघ के विघटन के परिणाम। ये तीनों क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपके पेपर में हंड्रेड परसेंट आता है। या तो आपसे परिणाम पूछ लेंगे, या फिर आपके विघटन के कारण पूछ लेंगे, या फिर आपसे सोवियत संघ की विशेषता पूछ लेंगे, ठीक है। तीनों क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो कोई भी आ सकता है। तो देखिए सोवियत संघ के विघटन के क्या परिणाम हुए। सोवियत संघ जो था 1991 में टूट गया। जब इतनी सारी कमियां सोवियत संघ के अंदर हो गई थी, ये आप सारे देख रहे हो, ये कमियां ही हैं, इतनी सारी कमियां हो गई थी जब इनके अंदर, तो ऐसे में क्या था कि सोवियत संघ 1991 में टूट गया। अब टूटने के बाद सोवियत संघ खत्म हो गया तो क्या परिणाम हुए ये हमको बताना है। तो सबसे पहला परिणाम क्या था, शीत युद्ध की समाप्ति। अब चैप्टर आपने वन नहीं पढ़ा होगा तो आपको ये समझ में नहीं आएगी शीत युद्ध क्या है, ठीक है, तो उसे जरूर देखिए। यूएसए और यूएसएसआर इनके बीच में जो भावना, जो मतलब युद्ध जैसे माहौल बनना था, उसको हम शीत युद्ध कहते हैं। युद्ध कुछ हुआ नहीं था लेकिन युद्ध की संभावना बनी हुई थी जो शीत युद्ध कहलाती थी। अब जब यूएसएसआर खत्म हो गया तो केवल यूएसए बचा, तो शीत युद्ध भी समाप्त हो गया। तो सबसे पहला पॉइंट आप क्या बोलोगे, शीत युद्ध की समाप्ति। दूसरा क्या था, आपको पता होगा चैप्टर वन अगर आपने पढ़ा हो तो आपको पता होगा कि यूएसए और यूएसएसआर दोनों के बीच में कंपटीशन था, किस चीज का, हथियारों को बढ़ाने का। यूएसए खूब हथियार इकट्ठा करे जा रहा था, यूएसएसआर भी खूब हथियार इकट्ठे करे जा रहा था, तो इनके बीच में हथियारों की होड़ थी। लेकिन अब यूएसएसआर खत्म हो चुका है, तो ऐसे में हथियारों की होड़ भी जो है वो क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी, ठीक है। अब तीसरी चीज़ है यहाँ पे विचारधारा की लड़ाई। आपको पता होगा इनके बीच में विचारधारा की लड़ाई थी। विचारधारा की लड़ाई का मतलब क्या है, यूएसए जो था अमेरिका, उसका कहना था कि जो पूंजीवादी व्यवस्था है, जो कैपिटलिज्म है, पूंजीवादी जो व्यवस्था है, ये सबसे बेहतरीन है, ठीक है, ये पूंजीवाद को बेहतर मानते थे। और जो ये थे सोवियत संघ वाले ये साम्यवाद को बेहतर मानते थे। तो इनके बीच में ये जो विचारधारा थी, जो इनकी आइडियोलॉजी आपस में मिलती नहीं थी, इसकी जो लड़ाई थी इसका भी अंत हो गया, ठीक है। एक एक पॉइंट समझते हुए चलना, ठीक है। अब एक ध्रुवीय विश्व हो गया, पहले क्या था, दो ध्रुवीय विश्व था। चैप्टर का नाम भी है ना, दो ध्रुवीयता का अंत। दो ध्रुवीय का मतलब क्या है, यानी दुनिया में दो ऐसे पावर, यूएसए और यूएसएसआर ऐसे पावर थे, मतलब ऐसे शक्तिशाली देश थे, शक्ति के केंद्र के रूप में भी आप इनको देख सकते हो कि यूएसए और यूएसएसआर दोनों ही दुनिया में सबसे ज़्यादा मतलब ताकतवर में इनका नाम आता था और इनके बीच में कंपटीशन भी था। तो इसलिए हम कह सकते हैं दुनिया दो ध्रुवों में थी और बट भी गई थी, आपको पता है। लेकिन अब यूएसएसआर खत्म हो गया है, तो ऐसे में एक ध्रुव बचा है यानी यूएसए। तो अब हम कह सकते हैं एक ध्रुवीय विश्व है या फिर हम कह सकते हैं अमरीकी वर्चस्व है, ठीक है। तो ये आपने समझ लिया, आगे चलते हैं। इसके बाद क्या है, सोवियत संघ का टूटना। सोवियत संघ जब टूट गया तो ऐसे में नए देशों का उदय हुआ। यानी आपको पता है सोवियत संघ पंद्रह गणराज्यों को, पंद्रह रिपब्लिक्स को मिलाकर बना हुआ था। अब जब सोवियत संघ टूट गया तो वो पंद्रह जो देश थे वो अलग अलग हो गए और वो स्वतंत्र थे। वो चाहे तो भाई दूसरे गुट में भी जा सकते थे या फिर स्वतंत्र रह सकते थे, जो भी व्यवस्था अपना सकते थे। तो ऐसे में एक पॉइंट बनेगा नए देशों का उदय। फिर क्या है कि रूस जो है वो सोवियत संघ का उत्तराधिकारी बन गया, ये भी पॉइंट याद रखना है, ठीक है। सोवियत संघ खत्म हो गया तो मेन जो उसका उत्तराधिकारी के रूप में कौन हो गया, वो हो गया रसिया, ठीक है, यानी रस, रूस आप कह सकते हो। तो जो यूएसएसआर की जो जो संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूएनओ में जो जो वीटो पावर वाली सीट थी वो किसको मिल गई, रसिया को मिल गई, ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद है विश्व राजनीति में शक्ति संबंध परिवर्तित हो गए, समाजवादी विचारधारा पर प्रश्न चिन्ह लगाए जाने लगा। यानी कि विश्व राजनीति में जो पहले शक्ति संबंध थे जो अमेरिका और सोवियत संघ के प्रति थे, अब वो परिवर्तित हो गए क्योंकि सोवियत संघ खत्म हो गया, अमेरिका एकमात्र ताकतवर बचा है। तो ऐसे में जो समाजवादी विचारधारा थी, जो समाजवादी विचारधारा, तो ये सोवियत संघ के टूट जाने के बाद लोग समाजवादी विचारधारा पर प्रश्न चिन्ह लगाने लगे कि ये व्यवस्था अच्छी नहीं है, बल्कि कैपिटलिज्म ज़्यादा अच्छा है, तभी तो अमेरिका डेवलप हो गया, और ये जो साम्यवाद था, कम्युनिज्म जो था, ये बेकार है, तभी तो ये सोवियत संघ टूट गया। ऐसी विचारधारा लोगों के मन में आने लगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे ये टॉपिक खत्म हो जाते हैं। उम्मीद करता हूँ इतने टॉपिक आपको समझ में आए होंगे। एक टॉपिक है आपका शॉक थेरेपी, पेपर में पूछा जा सकता है, तो देखते हैं, समझते हैं शॉक थेरेपी का मतलब क्या था। अब यहाँ पे आप ये समझ लीजिए, देखिए एक चीज़ समझ लीजिए शॉक थेरेपी से पहले, अब यूएसएसआर जो था इसमें पंद्रह गणराज्य थे, पंद्रह गणराज्य को मिला के बना था, ये मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया। अब जब ये टूट गया तो नए देशों का उदय हुआ, नए नए देश अब ये चाहे जहाँ पे जा सकते थे, ठीक है। तो ऐसे में कुछ देशों में शॉक थेरेपी का मॉडल जो था उसको अपनाया गया।
क्योंकि इसके बाद क्या था कि जब ये माना जाने लगा समाजवादी विचारधारा बेहतर नहीं है, पूंजीवादी विचारधारा बेहतर है, तो ज़्यादातर जो समाजवादी पुराने समाजवादी देश थे अब वो पूंजीवाद की ओर बढ़ रहे थे, अब वो पूंजीवादी व्यवस्था को अपना रहे थे। तो ये जो पूंजीवादी व्यवस्था को जिस तरीके से अपनाया गया, जिस मॉडल के तहत अपनाया गया, उसको शॉक थेरेपी कहते हैं। यानी आप समाजवादी व्यवस्था को छोड़कर पूंजीवादी व्यवस्था को अपनाएंगे तो उसको किसके तहत अपनाएंगे? शॉक थेरेपी के तहत अपनाएंगे। समझ में आ रहा है? देखिए शॉक थेरेपी के शाब्दिक अर्थ क्या हो, होता है? इसका मतलब होता है आघात पहुंचाकर उपचार करना, ठीक है। साम्यवाद के पतन के बाद जब समाजवादी साम्यवादी व्यवस्था टूट गई, इसके बाद सोवियत संघ के गणराज्यों को विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा निर्देशित मॉडल अपनाना पड़ा। इस मॉडल के तहत इनको क्या करना पड़ा? साम्यवाद को छोड़कर पूंजीवाद को अपनाना पड़ा। इसी को शॉक थेरेपी कहते हैं। तो बहुत ही आसान है, आप ये कह सकते हो कि सोवियत संघ के टूटने के बाद पूर्व सोवियत यानी एक्स सोवियत संघ के जो देश थे उन्होंने क्या करा, साम्यवाद को छोड़ दिया, पूंजीवाद को अपना लिया। और किसके तहत अपनाया? तो शॉक थेरेपी के तहत अपनाया, ठीक है। शॉक थेरेपी इसको कहा जाता है। अब एक क्वेश्चन आपसे शॉक थेरेपी में अगर दो नंबर का क्वेश्चन आता है, शॉर्ट क्वेश्चन, तो आपको इतना याद कर लेना है, इतना याद कर लेना, बस चार लाइन है और आपको पेपर में लिख देना है। पेपर में इससे ज़्यादा आपसे पेपर नहीं, नहीं पूछा जाता शॉक थेरेपी, बस आपको इतनी ही डेफिनेशन, इतना ही आपको उसका मतलब बताना है। अब क्वेश्चन आता है शॉक थेरेपी की विशेषताएं बताइए और शॉक थेरेपी की कमियां बताइए। तो देखिए शॉक थेरेपी के तहत क्या-क्या होना था ये समझिए। तो जो मिल्कियत है, यानी मिल्कियत का मतलब यहाँ पे सत्ता से है, सत्ता का प्रमुख रूप जो है वो निजी स्वामित्व है। देखिए पूंजीवाद में क्या होता था, पूंजीवाद में सब कुछ जो होता था वो निजी हाथों में होता था। यहाँ पे निजी स्वामित्व को महत्व दिया जाता है, स्वामित्व, ठीक है, निजी प्राइवेट हाथों में। तो यानी अब जो साम्यवादी वाले देश थे अब उनको पूंजीवाद अपनाना है तो सब कुछ क्या हो जाएगा, अब उनके यहाँ पे मिल्कियत जो हो जाएगी वो निजी स्वामित्व वाली हो जाएगी, यानी पूंजीवादी व्यवस्था की तरह हो जाएगी, ठीक है। पहले क्या होता था कि साम्यवादी व्यवस्था में क्या होता था, राज्य की संपदा जो होती थी, राज्य की संपत्ति जो होती थी वो राज्य के हाथ में होती थी, लेकिन अब उसका भी निजीकरण हुआ, यानी वो भी निजी हाथों में चली गई। पहले क्या होता था, खेती जो होती थी वो अलग तरीके से होती थी, ठीक है, लेकिन अब वो जो आ, क्या कहते हैं, जो ये प्राइवेट हाथों में है, यानी पूंजीवादी व्यवस्था है, सॉरी पूंजीवादी व्यवस्था के तहत होने लगी, ठीक है। तो सामूहिक फार्म जो थे उसको निजी फार्म में बदला गया। मुक्त व्यापार व्यवस्था को अपनाया गया, क्योंकि आपको पता है पूंजीवादी में व्यवस्था में व्यापार बहुत ज़्यादा होता है, और व्यापार भी क्या होता है, इधर उधर से, यानी दूसरे दूसरे देशों से, फ्री ट्रेड। तो ये फ्री ट्रेड व्यवस्था को अपनाया गया, यानी कि अब आपको बाहर के देशों से भी व्यापार करना है। फिर क्या है, मुद्राओं की आपसी परिवर्तनीयता, आपस में मुद्रा एक्सचेंज हो सकेगी, ठीक है, और व्यापार हो सकेगा इनके बीच में। फिर क्या है कि पश्चिमी देशों की आर्थिक व्यवस्था से जुड़ाव, पश्चिमी देशों की जो आर्थिक व्यवस्था थी उससे इनको जोड़ना था। फिर क्या है, एक पॉइंट ये भी आ जाएगा कि पूंजीवाद के अतिरिक्त किसी भी वैकल्पिक व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया गया, यानी केवल पूंजीवादी व्यवस्था को अपनाना है, इसके अलावा दूसरी कोई व्यवस्था नहीं चलेगी। तो ये जो हुआ इसी को हम शॉक थेरेपी कहते हैं। अब एक चीज़ समझिए, यहाँ पे एक चीज़ बहुत ध्यान से आपको समझना है कि जो सोवियत संघ के जो देश थे, जो सोवियत संघ टूट गया था, इनको, इनमें कौन सी व्यवस्था थी? साम्यवादी व्यवस्था थी। इनको ये लगा कि साम्यवादी व्यवस्था अच्छी नहीं है, पूंजीवादी व्यवस्था अच्छी है, तभी तो अमेरिका डेवलप हो गया। तो इन्होंने साम्यवादी व्यवस्था को अपना लिया, छोड़ मतलब साम्यवादी व्यवस्था को छोड़कर पूंजीवादी व्यवस्था को अपना लिया। और किसके तहत अपनाया? शॉक थेरेपी के तहत अपनाया। ये आपने पढ़ लिया है। इनको ये लगा था कि हम पूंजीवादी व्यवस्था को अपना लेंगे, हम शॉक थेरेपी को अपना लेंगे, तो उससे हम भी क्या हो जाएंगे, अमेरिका की तरह डेवलप हो जाएंगे। ये सोच के अपनाया था इन्होंने। देखिए हर कोई जो भी मतलब कोई काम करता है तो वो यही सोच के करता है ना कि बेहतर होगा। इन्होंने भी यही सोच के करा कि भाई अब हम, हमारी व्यवस्था बेहतर हो जाएगी, लेकिन इसके परिणाम हो गए उल्टे। तो क्वेश्चन में आपके ये भी आता है कि शॉक थेरेपी के परिणाम बताइए, तो इसके डेवलप होने की जगह और ज़्यादा मतलब उनकी व्यवस्था खराब हो गई। तो इसको समझते हैं। देखिए शॉक थेरेपी के क्या परिणाम हुए, तो पूरे क्षेत्र की अर्थव्यवस्था जो थी वो तहस नहस हो गई। सबसे पहला पॉइंट, अर्थव्यवस्था इनकी पूरी तरह से तहस नहस। इन्होंने सोचा था प्रॉफिट होगा, लेकिन इनको और ज़्यादा लॉस हो गया। रूस का जो औद्योगिक ढांचा था, जो उनके जो भी मैन्युफैक्चरिंग वगैरह होती थी, जो उद्योग थे इनके, इंडस्ट्री जो थी, वो पूरी तरीके से और जो स्ट्रक्चर था वो चरमरा उठा, यानी बेकार हो गया, टूट फूट गया, व्यवस्था खराब हो गई। 90% जो उद्योग थे वो निजी कंपनियों को बेचे गए, प्राइवेट हाथों में चले गए, प्राइवेट कंपनियों ने उनको खरीद लिया। जो महत्वपूर्ण उद्योग थे उनको बहुत ही कम कीमत में, यानी औने पौने दाम पे बेचा गया। यहाँ पे औने पौने दाम एक मुहावरे की तरह यूज कर रहे हैं। औने पौने दाम का मतलब होता है किसी चीज़ को बहुत ही कम दाम में बेच देना। जैसे मान लीजिए कोई चीज़ की कीमत सौ रुपये है, अगर उसको कोई पाँच रुपये में बेच दे तो ये एक तरह से औना पौना दाम हो जाएगा कि कहेंगे मतलब इतनी महंगी चीज़ को इतने सस्ते में बेच दिया। तो यही यहाँ पे हुआ था, काफ़ी कम कीमत में बिक गई चीज़ें। इसीलिए इसको इतिहास की सबसे बड़ी गराज सेल कहा जाता है। पेपर में आपसे पूछेंगे कि बताइए शॉक थेरेपी का क्या परिणाम है, तो आप बताओगे कि पूरे क्षेत्र की अर्थव्यवस्था तहस नहस हो गई, रूस का औद्योगिक ढांचा पूरी तरीके से चरमरा गया, नब्बे परसेंट उद्योग को निजी कंपनी को बेच दिया गया, जो महत्वपूर्ण उद्योग थे वो काफ़ी कम कीमत में बेचे गए, इसीलिए इसको इतिहास की सबसे बड़ी गराज सेल भी कहते हैं। ठीक है, आगे देखिए, जो रूस की मुद्रा थी, रूस की मुद्रा थी रूबल, ठीक है, रूसी मुद्रा है रूबल। रूबल में गिरावट हो गई। जब मुद्रा में गिरावट होएगी तो क्या हो जाएगी, वहां पे महंगाई बढ़ गई, यानी मुद्रास्फीति बढ़ गई, यानी महंगाई जो थी वो बढ़ गई, ठीक है, बढ़ा दी गई या बढ़ गई, जो भी कहो आप। खाद्यान्न का आयात करना था, करना पड़ा। पहले ये क्या करते थे, एक टाइम ऐसा था जब ये खाद्यान्न को बाहर को एक्सपोर्ट करते थे, यानी अपने देश से अनाज दूसरे देशों को बेचते थे। अब इनकी हालत ऐसी हो गई कि इनको दूसरे देशों से खाद्यान्न को खरीदना पड़ रहा है। सोचो, इसके बाद क्या है कि सरकारी रियायतें समाप्त कर दी गई। मैंने आपको जब सोवियत संघ की विशेषता बताई थी तब मैंने आपको बताया था एक पॉइंट कि वहाँ पे शिक्षा और हेल्थ ये चीज़ें कम पैसों में मिल जाती थी, यानी कम पैसों में ये उपलब्ध करा दी जाती थी रियायती दरों पे, यानी सरकार सब्सिडी दे देती थी। लेकिन अब वो वाली सब्सिडी जो है वो ख़त्म कर दी गई, यानी जो चीज़ उन्हें पहले सस्ते में मिलती थी अब वही चीज़ उनको महंगे में मिलेगी। तो महंगे में मिलेगी तो जाहिर सी बात है क्या होगा, उनकी जो जमा पूंजी है वो धीरे धीरे ख़त्म होने लग जाएगी। इसके बाद अमीर और गरीब लोगों के बीच में तीखा विभाजन हो गया। अब ये अमीर और गरीब के बीच में तीखा विभाजन का मतलब क्या है, देखिए जो गरीब है और जो अमीर है इनके बीच में तीखा विभाजन का मतलब है गरीब जो है वो बहुत ही ज़्यादा गरीब है, इतना गरीब है कि दो वक्त की रोटी नहीं है उसके पास। अमीर जो है वो बहुत ही ज़्यादा अमीर है, इतना अमीर है कि मतलब उसके पास हद से ज़्यादा पैसा है। तो ये जो डिफरेंस है इनके बीच में ये बढ़ गया बहुत ज़्यादा, गरीब गरीब हो गया ज़्यादा, अमीर अमीर हो गया ज़्यादा, तो ये चीज़ें हो गई, ठीक है। अब देखो शॉक थेरेपी के परिणाम ये आपके सपोर्टिंग मटेरियल से लिए हुए हैं, तो देखो सेम पॉइंट आपको यहाँ पे भी दिखेंगे, एक दो पॉइंट जो है मैं आपको एक्स्ट्रा बता देता हूँ। देखो फिर से हम इसको रिवाइज कर लेते हैं कि जो शॉक थेरेपी थी वो असफल रही क्योंकि उसके नुकसान हुए, फायदे तो हुए नहीं। रूस का औद्योगिक ढांचा चरमरा उठा, अभी हमने पढ़ा है। रूसी मुद्रा रूबल में गिरावट हो गई, ये भी हमने पढ़ लिया। समाज कल्याण की जो पुरानी व्यवस्था थी, जो मैंने आपको सब्सिडी बताया कि पहले उनको सब्सिडी मिलती थी, सरकारी रियायत मिलती थी, वो नष्ट हो गई। नब्बे परसेंट उद्योग जो थे वो निजी हाथों में बेच दिए गए, वो भी कैसे दामों में, बहुत कम दामों में बेच दिए गए, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, इतिहास की सबसे बड़ी गराज सेल कहा जाता है। आर्थिक विषमता बढ़ गई, यानी कि जो ये अभी ऊंच नीच वाली खाई बताई ना मैंने आपको, अमीर गरीब वाली, ये वाली व्यवस्था बढ़ गई। शब्दों को घुमा दिया है, पॉइंट वही है। खाद्यान्न संकट हो गया, अभी मैंने आपको बताया कि खाद्यान्न इनको बाहर से खरीदना पड़ रहा था। माफिया वर्ग का उदय हुआ, ये पॉइंट मैंने आपको नहीं बताया, तो एक पॉइंट आप एक्स्ट्रा इसे भी याद रखिए कि एक माफिया वर्ग जो था वो इस समय में उभर कर सामने आया। और इसके अलावा एक और पॉइंट है कि कमजोर संसद और राष्ट्रपति को अधिक शक्तियां मिली, जिससे कि सत्तावादी राष्ट्रपति शासन यहाँ पे हुआ, ठीक है। तो ये इतने सारे परिणाम हैं, इसमें से केवल छः पॉइंट आपको, अगर छः नंबर का क्वेश्चन होता है आपका तो छः पॉइंट ही लिखने हैं। यहाँ पे कुछ पॉइंट और कुछ पॉइंट मैंने यहाँ पे, कितने सारे पॉइंट मैंने आपको यहाँ पे बता दिए, जो भी आप यहाँ से ले सकते हैं। तो यहाँ पे शॉक थेरेपी वाला पॉइंट टॉपिक भी हमारा खत्म हो जाता है। इसके बाद है अमेरिकी वर्चस्व, एक ध्रुवीय विश्व। तो देखते हैं, देखिए क्या हुआ कि उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के विघटन के बाद विश्व में अमेरिका का वर्चस्व जो है खुलकर सामने आया। अब एक मेरा क्वेश्चन आपसे है, आप सोचोगे कि भाई ये खुलकर सामने आया तो क्या इससे पहले वर्चस्व नहीं था? इससे पहले भी वर्चस्व था और हमें देखने को मिला था। कब देखने को मिला था? तो याद करो चैप्टर वन अगर आपने पढ़ा हो तो जब अमेरिका ने अगस्त 1945 में जापान के दो शहर हिरोशिमा और नागासाकी पे बम गिराए थे, यहाँ पे भी अमेरिका का वर्चस्व दिखा था। इसके अलावा नाइन इलेवन की घटना जो मैं आपको आगे बताऊंगा वहां पे दिखेगा, और ये जो प्रथम खाड़ी युद्ध जो था उसमें भी आपको अमेरिका का वर्चस्व दिखेगा। यानी अमेरिका का वर्चस्व पहले भी था, लेकिन अब सोवियत संघ नहीं बचा है तो अब खुलकर जो चाहे वो मनमानी अमेरिका कर सकता है। तो यहाँ पे खुलकर उसका वर्चस्व सामने आया।
जब अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था पर एकमात्र महाशक्ति का प्रभुत्व होता है तो इसे एक ध्रुवीय विश्व कहा जाता है, ठीक है। यद्यपि अमेरिकी वर्चस्व के पहलुओं का इतिहास वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे तक सीमित नहीं है, बल्कि इससे पहले 1945 तक जाता है। तो ये मैंने आपको बता दिया कि आप ये मत सोचना कि अमेरिका का वर्चस्व उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद आया है, उससे पहले 1945 में भी देखने को मिला था, जापान में जो हिरोशिमा नागासाकी वाली घटना हुई थी, मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो ये चीज़ें याद रखनी है। अब बात करते हैं प्रथम खाड़ी युद्ध। ये चैप्टर थ्री में होता था टॉपिक पहले, लेकिन अब ये आपको पढ़ना है टू में। तो चलिए देखते हैं क्या हुआ कि 1990 में इराक ने कुवैत पर कब्जा कर लिया। इराक ने किस पे कब्जा कर लिया? कुवैत पर। तो ऐसे में इराक को समझाया गया कि भाई अपना कब्जा जो है वहां से हटा लो, लेकिन इराक जो था वो नहीं माना। ऐसे में क्या था कि जो संयुक्त राष्ट्र संघ है, जिसको हम यूएनओ कहते हैं, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, तो यूएनओ ने बल प्रयोग की अनुमति दे दी। उन्होंने बोला कि भाई तुम जाओ सेना लेकर और इराक को तोड़ो फोड़ो जो करो, पर कुवैत को आज़ाद कराओ, बल प्रयोग की अनुमति दे दी। ये एक नाटकीय फैसला था। नाटकीय फैसला क्यों? क्योंकि देखो यूएनओ बना था 24 अक्टूबर 1945 को, और 1945 से लेकर 1990 तक कभी भी यूएनओ ने इतना बड़ा फैसला नहीं लिया था, जो कि 1990 में उसने ऐसा फैसला लिया कि बल प्रयोग की अनुमति दे दी, जो कि बहुत ज़्यादा हैरान करने वाला था। ठीक है, पिछले 45 वर्षों में यूएनओ ने इतना बड़ा फैसला कभी नहीं लिया था। जॉर्ज बुश ने जब देखा इस व्यवस्था को तो उन्होंने इसको नई विश्व व्यवस्था का नाम दे दिया गया कि नई विश्व व्यवस्था है। इस युद्ध में 34 देशों की सेना थी, जिसमें छह लाख साठ हजार सैनिक ने भाग लिया था। ठीक है, अब 34 देशों की सेना है, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा सैनिक अमेरिका के ही थे। 34 देश तो नाम के हैं, मेन ये अमेरिका के ही सैनिक थे ज़्यादातर, ठीक है। और अमेरिकी जनरल जो थे वो नॉर्मन श्वार्ज़कोफ जो थे वो इसके हेड थे। और इसे इस समय जो ऑपरेशन चलाया गया था, इस अभियान जो चलाया गया था, उसको कहते हैं ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। इसमें स्मार्ट बमों का प्रयोग किया गया और पूरी दुनिया को लाइव दिखाया गया कि किस तरीके से अमेरिकी सैनिक इराक को ध्वस्त कर रहे हैं। लाइव दिखाया गया टीवी पे, टेलीविजन पे। इराक के राष्ट्रपति उस समय थे सद्दाम हुसैन। सद्दाम हुसैन ने कहा कि ये सौ जंगों की एक जंग साबित होगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, इराक जो था वो हार गया। इससे ये पता लगता है कि अमेरिका की जो ताकत है वो कितनी ज़्यादा है। और इस युद्ध का लाइव प्रसारण भी किया गया था। क्यों किया गया था? ताकि दुनिया को यूएसए का वर्चस्व पता लगे, उसकी ताकत पता लगे, कोई अमेरिका से लड़ने की हिम्मत ना करे, इसलिए उसको लाइव दिखाया गया था, उसका वर्चस्व दिखाने के लिए। तो इस घटना को हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं प्रथम खाड़ी युद्ध, ठीक है। अमेरिका ने इस युद्ध में मुनाफा कमाया, क्योंकि जितना पैसा अमेरिका ने खर्च किया था ना इस युद्ध में, उससे ज़्यादा तो जर्मनी, जापान, सऊदी अरब जैसे देशों ने उसे दिया कि आप इराक से कुवैत को किसी भी तरीके से आज़ाद कराओ, हम आपको पैसे देंगे। तो ये तो ये फ़ायदा इसको मिला, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमें अमेरिका का वर्चस्व देखने को मिलता है।
इसके बाद देखो दूसरा खाड़ी युद्ध, ये भी पेपर में आ सकता है। इराक पर अमेरिका का हमला। 19 मार्च 2003 की बात है, अमेरिका ने ऑपरेशन इराकी फ्रीडम चलाया। संयुक्त राष्ट्र, यहाँ पे देखो इसका वर्चस्व कि यूएनओ ने हमले की परमिशन नहीं दी थी अमेरिका को कि हमला नहीं करना, लेकिन अमेरिका नहीं माना, उसने सीधा क्या करा, परमिशन मिले ना मिले हमला कर दिया। अब जब अमेरिका ने हमला किया तो ऐसे में क्या हुआ, युद्ध में अमेरिका के साथ 40 देश और भी शामिल थे। अमेरिका ने क्या आरोप लगा के हमला करा था, तो अमेरिका ने यह कहा था कि जो इराक है वो खतरनाक जनसंहार के हथियार बना रहा है, यानी इराक ऐसे खतरनाक हथियार बना रहा है जिससे कि मानवता को नुकसान हो जाएगा। लेकिन जब देखा गया तो वहाँ पे ऐसे कोई सबूत नहीं मिले, यानी कि ये सीधा सीधा क्या था, अमेरिका इराक पे हमला करना चाह रहा था, उसने ये बहाना बना के उस पर क्या कर दिया, हमला कर दिया। ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब हमले के उद्देश्य क्या थे, ये आपके दिमाग में जरूर क्वेश्चन आएगा कि आखिर हमला कर क्यों दिया। तो इराक जो है उसके पास है तेल भंडार, अमेरिका उसके तेल भंडार और उसके संसाधन पे चाहता था अपना कब्जा। वो चाहता था कि इराक में ऐसी सरकार बने जो कि अमेरिका के इशारों पे चले, यानी इराक में वो अपनी मनपसंद सरकार बनाना चाहता था और सरकार बनाकर वहाँ के संसाधनों पर अपना अधिकार जताना चाह रहा था, उस संसाधनों को लेना चाह रहा था, ये इसका उद्देश्य था। ठीक है, अब इराक पर हमले से अमेरिका की एक कमजोरी भी नजर आ गई। अमेरिका ने बेशक से ताकत के दम पर इराक को हरा दिया, ठीक है, लेकिन अमेरिका जो था वो अधिक ताकतवर जरूर था, लेकिन वो इराक में कानून व्यवस्था नहीं स्थापित कर पाया। इराक की जो जनता थी वो हमेशा से अमेरिका का क्या करती रही, विरोध करती रही। अमेरिका युद्ध जरूर जीत गया, लेकिन वहाँ पे राजनीतिक व्यवस्था जो थी उसको बनाने में असफल रहा। तो ये अमेरिका की एक कमजोरी भी यहाँ पे नजर आई। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे 9/11 की घटना। आपको पता है कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे जो आतंकवादियों द्वारा हमला किया गया था, वो 9/11 की घटना जो है ये आपके पेपर में syllabus में दे रखी है, तो ये आपसे पूछा जा सकता है। तो देखिए 11 सितंबर 2001 के दिन अरब देशों के 19 अपहरणकर्ताओं ने उड़ान भरने के बाद 4 अमेरिकी विमान पर कब्जा कर लिया। यहाँ पे बा आएगा आधा, ठीक है, क्या कर लिया, कब्जा कर लिया। अपहरणकर्ता जो थे वो इन विमानों को अमेरिका की महत्वपूर्ण इमारतों की सीध में उड़ा कर ले गए। फिर दो विमानों को उन्होंने कहाँ पे ले जाके लड़ा दिया, एक तो था न्यूयॉर्क में जो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर है उसका जो उत्तरी और दक्षिणी टावर था उससे टकरा दिया, ठीक है। यानी वर्ल्ड ट्रेड सेंटर जो है, डब्ल्यू टी ओ जो है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, जो सेंटर जो है, इसके उत्तरी और दक्षिणी टावर जो थे वहाँ पे जाके दो जहाज टकरा दिए। टोटल कितने जहाज कब्जाए थे? चार कब्जाए थे, जिसमें से दो तो इन्होंने यहाँ टक, टकरा दिए। तीसरा विमान जो था वो पेंटागन, जो उनकी रक्षा विभाग का जो हेडक्वार्टर है, पेंटागन से टकरा दिया तीसरा विमान। अब बचा चौथा विमान। चौथा विमान अमेरिका की जो कांग्रेस है उसकी मेन जो बिल्डिंग थी उससे टकराना था, लेकिन वो गलती से उसमें टकरा नहीं पाया, गलती से एक पेंसिल्वेनिया के खेत में जाके गिर गया। इस घटना को 9/11 की घटना कहा जाता है, ठीक है। तो ये 9/11 की घटना क्या थी? आप कहोगे कि अरब आतंकवादियों ने चार अमेरिका के विमानों को कब्जे में ले लिया, उसमें से दो को न्यूयॉर्क के, जो न्यूयॉर्क है वहाँ पे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर है, उसके उत्तरी और दक्षिणी टावर में ले जाके टकरा दिया, एक को पेंटागन में जाके टकरा दिया और एक को कहाँ गिरा दिया? पेंसिल्वेनिया के खेत में। इस घटना को क्या कहा जाता है? 9/11 की घटना। अब इसको 9/11 क्यों कहा जाता है ये भी याद रखिए। देखिए हम तारीख कैसे लिखते हैं? 11 सितंबर 2001, जैसे मान लो ये तारीख थी जब ये हमला हुआ था, तो इसको हम कैसे लिखेंगे? सबसे पहले हम लिखेंगे डेट 11, ठीक है, ये डेट हो गई। इसके बाद हम क्या लिखते हैं? मंथ। मंथ कौन सा हो जाएगा? सितंबर, यानी नौवां महीना, ठीक है, मंथ, डेट मंथ। इसके बाद हम लिखते हैं ईयर। ईयर कौन सा हो जाएगा? ये 2001। लेकिन अमेरिका में ऐसा नहीं लिखा जाता, अमेरिका में पहले लिखा जाता है मंथ, उसके बाद लिखी जाती है डेट। तो मंथ अगर मैं पहले लिखूं तो ये हो जाएगा 9 और डेट हो जाएगी 11, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है? 9/11 की घटना अमेरिका में हुई थी तो इसको 9/11 की घटना कहा जाता है, समझ गए? तो ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद एक टॉपिक है संघर्ष और तनाव, इसे भी याद रखो क्योंकि यहाँ से शॉर्ट क्वेश्चन पेपर में आता है, शॉर्ट क्वेश्चन बिल्कुल। तो देखिए क्या था कि जैसे ही सोवियत संघ टूट जाता है उसके बाद की कुछ घटनाएं कि पूर्व सोवियत संघ का अधिकांश गणराज्य तो जो थे वो संघर्ष वाली आशंका के क्षेत्र थे। यहाँ पे जो सोवियत संघ के जो पूर्व सोवियत संघ में जो देश थे वो ज़्यादातर वहाँ पे गृह युद्ध चलता रहता था और बाहरी ताकतों की भी यहाँ पे दखल रहती थी। ऐसे में आपको क्या रखना है, ये पॉइंट आप भूल जाओ, आपको बस इतना पॉइंट याद रखना है जो मैं आपको बता रहा हूँ। रूस के दो गणराज्य चेचन्या और दागिस्तान में हिंसक अलगाववादी आंदोलन चले। ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है, ये आता है इसीलिए मैंने आपको NCERT से डायरेक्ट ले रखा है और हाईलाइट कर रखा है। पूछा जाता है कि रूस के किन दो गणराज्यों में हिंसक अलगाववादी आंदोलन चले, तो आपको क्या बताना है? चेचन्या और दागिस्तान, ये याद रखना है, ठीक है। इसके बाद क्या याद रखना है कि चेचन विद्रोहियों से निपटने के लिए जो तरीका अपनाया गया वो बहुत गलत था। उन्होंने क्या करा, सीधा सैन्य बमबारी कर दी, जिसमें कि जो आम लोग थे वो भी मारे गए और जो आतंकवादी वगैरह थे वो भी मारे गए, जो अलगाववादी वगैरह थे वो भी मारे गए। लेकिन इससे कहीं ना कहीं मानव अधिकारों का उल्लंघन बहुत ज़्यादा हुआ। तो ये आपको पॉइंट याद रहे ना रहे कोई दिक्कत नहीं, पर आपको ये याद रखना है चेचन्या और दागिस्तान में जो अलगाववादी आंदोलन थे वो चले। इसके बाद आपको ये याद रखना है, एक पेपर में क्वेश्चन आता है कि कहाँ पर दस वर्ष तक गृह युद्ध चला? कौन सा देश है जो मतलब मध्य एशिया का कौन सा देश है जो दस वर्ष तक गृह युद्ध की चपेट में रहा? तो ताजिकिस्तान। बिल्कुल याद कर लो, ये बिल्कुल पेपर में पूछा जाता है, इसलिए मैं आपको पहले बता रहा हूँ कि हाईलाइट करते हुए चलना, इस पॉइंट को लिख लेना। ताजिकिस्तान जो है यहाँ पे दस साल तक क्या हुआ, गृह युद्ध चला, ठीक है। इसके बाद क्या पूछा जाता है, इसके बाद आपसे ये पूछा जाता है कि एक यहाँ पे था कि अजरबैजान का एक प्रांत था नगरनो काराबाख, यहाँ कुछ स्थानीय जो अर्मेनियाई लोग थे ये अलग होके अर्मेनिया से मिलना चाहते थे। तो ये पूछा जा सकता है कि अजरबैजान का जो प्रांत है नगरनो काराबाख, वहाँ पे कौन से लोग अर्मेनिया से मिलना चाहते थे, तो आप बोलोगे अर्मेनियाई लोग, ठीक है। फिर ये भी पूछा जा सकता है कि कौन सा देश दो प्रांत, कौन से देश में दो प्रांत स्वतंत्रता चाहते थे, तो जॉर्जिया जो थे यहाँ पे दो प्रांत स्वतंत्रता चाहते थे, जिसकी वजह से ये गृह युद्ध भी लड़ रहे थे, ठीक है। तो ये दो तीन चीज़ें जो है आपसे पूछी जाती है जो मैंने आपको पढ़ाई है, इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। अब चलते हैं आगे, मिडल ईस्ट क्राइसिस यानी कि अफगानिस्तान। अफगानिस्तान को पढ़ने से पहले, समझने से पहले एक बार आप उसको मैप में देख लो। देखो भारत के बगल में यहाँ पे आपको दिखेगा पाकिस्तान और इसके ऊपर आपको यहाँ पे दिखेगा अफगानिस्तान। अफगानिस्तान जो है वो हर तरफ से ज़मीन से घिरा हुआ एक देश है, ऐसा देश है जो हर तरफ से ज़मीन से घिरा हुआ है। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तालिबानी शासन है वर्तमान समय में, और यहाँ पे ये हमेशा से मतलब एक कभी ये अमेरिका के दबाव में रहा, कभी सोवियत संघ की सेनाएं यहाँ पे रही, तो सेंसिटिव रहा है हमेशा से, तो ये भी आपको याद रखना है। तो थोड़ा सा हम जानते हैं अफगानिस्तान के बारे में। तो यहाँ की जनता, जनसंख्या देख लेते हैं। तो यहाँ पे पश्तून लोग रहते हैं फोर्टी टू परसेंट, ताजिक लोग रहते हैं जो कि ताजिकिस्तान वाले हैं, ताजिक लोग रहते हैं सत्ताईस परसेंट, हजारा मूल के लोग रहते हैं आठ परसेंट और उज्बेक लोग रहते हैं नाइन, नाइन परसेंट। तो इस तरीके यहाँ पे कुछ जनसंख्या का वितरण है। थोड़ी इसकी भौगोलिक स्थिति देख लो। यहाँ पे भूमि जो है वो ज़्यादा उपजाऊ नहीं है। हिंदू कुश पहाड़ी इलाका है, ऊबड़ खाबड़ रेगिस्तानी इलाका है। भूमि यहाँ पे है लेकिन काफ़ी कम है, मतलब समतल भूमि कई जगह पे नहीं मिलती है, ज़्यादातर पहाड़ी इलाके हैं। चारों ओर से भूमि से घिरा हुआ ये देश है। अब बात करते हैं अफगानिस्तान में कुछ बड़े बदलाव की, जो कि नया टॉपिक है, ये पेपर में आपके पूछा जा सकता है। 1960 के दशक में राजा जाहिर शाह जो थे उसने अफगानिस्तान में कुछ सुधार किए। क्या सुधार करे? इन्होंने करा कि महिलाओं की शिक्षा पे ध्यान दिया। दूसरा क्या करा, चुनाव प्रक्रिया जो थी उसमें सुधार किया। तीसरा, जनता को कुछ राजनीतिक अधिकार दिए। किसने दिए? जाहिर शाह ने। अब यहाँ पे समझते हुए चलना, 1960 के दशक में राजा ने, जो जाहिर शाह था उसने कुछ सुधार किए, लेकिन सन 1973 में जाहिर शाह के परिवार से एक आदमी था जिसका नाम था दाऊद खां। इसने क्या करा, तख्ता पलट करके सत्ता हथिया ली, यानी इसको जाहिर शाह को हटा दिया और खुद सत्ता में आ गया।
1978 में वहाँ पे जो वामपंथी दल है, जो कम्युनिस्ट दल है, उसमें एक People's Democratic Party of Afghanistan है, People's Democratic Party of Afghanistan. इसने क्या करा, इसने दाऊद खान को ही सत्ता से बेदखल कर दिया। तो याद रखिए, सबसे पहले कौन था? जाहिर शाह, उसको किसने हटा दिया? दाऊद खान ने। फिर दाऊद खान को किसने हटा दिया? पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी जो था अफगानिस्तान थी, इसने बेदखल कर दिया। यहाँ पे कम्युनिस्ट पार्टी ने फिर शासन चलाया, PDPA, People's Democratic Party of Afghanistan, जिसको हम people demo, People's Democratic Party of Afghanistan कहते हैं, इसको शॉर्ट में हम क्या कहते हैं? पीडीपीए कहते हैं। इसने मतलब शासन चलाया। फिर यहाँ कम्युनिस्ट पार्टी ने यहाँ जमीन को लेकर कुछ सुधार करने का प्रयास किया, लेकिन जनता ने उसका विरोध करा। अब विरोध और संघर्ष यहाँ पे बढ़ने लगा, तो पीडीपीए ने क्या कर दिया, क्योंकि पीडीपीए कम्युनिस्ट विचारधारा है, सोवियत संघ से मदद मांगी। सोवियत संघ भी कम्युनिस्ट विचारधारा है, आपको पहले ही बताया था सोवियत संघ में कम्युनिस्ट विचारधारा थी। तो इन्होंने बोला भाई हमें मदद चाहिए, तो उन्होंने बोला ठीक है। अब यहाँ पे देखो सोवियत संघ की हो जाती है दखल, अफगानिस्तान में कौन आ गया? सोवियत संघ। तो फिर सोवियत संघ ने 1979 से 89 में अफगानिस्तान में हस्तक्षेप किया। सोवियत संघ ने क्या करा, 1979 में अपनी सेना को भेज दिया अफगानिस्तान में। अब ऐसे में जब सोवियत संघ ने अपनी सेना भेज दी अफगानिस्तान में, तो ऐसे में इसका विरोध करा बहुत सारे देशों ने, जो मुस्लिम देश थे उन्होंने इसका विरोध करा। पॉइंट वन याद रखना। अफगानिस्तान के जो लोग थे उन्होंने भी इसका विरोध करा, यानी जनता भी विरोध कर रही है। पॉइंट टू, संयुक्त राष्ट्र संघ जो यूएनओ है उसने भी इसका विरोध करा, उसने कहा कि सोवियत संघ को अपनी सेना नहीं भेजनी चाहिए। पॉइंट थ्री, और अमेरिका तो बिल्कुल विरोध करेगा, क्योंकि यूएसए और यूएसएसआर आप जानते हो ना एक दूसरे के कट्टर दुश्मन थे, तो अगर यूएसएसआर कोई काम करे और यूएसए विरोध ना करे तो ये तो हो ही नहीं सकता, यानी इनका विरोध इन्होंने करा। किसने करा? मुस्लिम देशों ने, अफगानिस्तान की जनता ने, यूएनओ ने और अमेरिका ने। अब क्या होता है आगे समझिए। इतने विरोध होने के बावजूद भी सोवियत संघ जो था वो नहीं माना, अपनी सेना वहीं रखी। सोवियत संघ ने अफगानिस्तान के विभिन्न शहरों को अपने कब्जे में ले लिया। फिर सोवियत संघ और जनता के बीच में वहां पे विरोध हुआ, तो सभी विद्रोही इकट्ठे हो गए। उन्होंने एक इसे धार्मिक युद्ध बोल दिया, उन्होंने इसको जिहाद का नाम दिया और सोवियत संघ के खिलाफ लड़ने वाले को मुजाहिद का नाम दे दिया। सोवियत संघ के खिलाफ पाकिस्तान हो गया, अमेरिका हो गया, चीन भी हो गया, सऊदी अरब हो गया और अन्य मुस्लिम देश हो गए। तो ये सब क्या हो गया, सोवियत संघ के खिलाफ हो गए। उन्नीस सौ पिचासी में सोवियत संघ ने कम्युनिस्ट पार्टी, उन्नीस सौ पिचासी में क्या होता है, सोवियत संघ में कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव नए बनते हैं, जिनका नाम था मिखाइल गोर्बाचेव। अब मिखाइल गोर्बाचेव जो थे वो अलग सोच के व्यक्ति थे। इन्होंने सोचा कि यार हमने बेमतलब में मतलब हमारी पार्टी ने अपनी सेना भेज रखी है, इनको ये चीज़ सही नहीं लगी, तो इन्होंने सोवियत संघ में सुधार की नीति लागू कर दी। यहाँ पे आर्थिक राजनीतिक सुधार कर दिए सोवियत संघ में। इन्होंने फैसला लिया कि सोवियत संघ में जो इनकी पार्टी ने सेना भेजी थी उसको वापस बुलाएंगे और सोवियत संघ दूसरे देशों में अपनी सेना कभी भी बेवजह नहीं भेजेगा। इन्होंने ये फैसला लिया। 1989 तक इन्होंने अपनी सेना जो थी वो वापस बुला ली, ठीक है।
तो यहाँ पे क्या होता है, इस तरीके से ये घटना हुई। इसके बाद 1989 के बाद फिर सोवियत संघ में फिर अमेरिका का हस्तक्षेप रहा, ये याद रखना, अमेरिका ने भी हस्तक्षेप किया। इसके बाद क्या होता है, अमेरिका ने भी अपनी सेना बुला ली। अभी आपने एक दो साल पहले देखा होगा अफगानिस्तान में क्या हुआ था। फिर यहाँ पे आ गया तालिबान का शासन। अब यहाँ पे तालिबानी शासन है और कठोर शासन है। तो यहाँ तक ये टॉपिक हो गया हमारे। अब है लास्ट टॉपिक अरब क्रांति। अरब क्रांति क्या है, इसके ऊपर मैंने सेपरेट दो वीडियो बनाई, क्योंकि देखो एक ना स्टोरी है इसके पीछे। मैं आपको यहाँ पे स्टोरी नहीं बताऊंगा, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। मैं आपको दो लिंक दूंगा, दो शायद दो पार्ट में मैंने बनाई है, PART 1 और PART 2। अगर मैंने दो पार्ट में बनाई है तो उसके मैं लिंक आपको दूंगा डिस्क्रिप्शन में, अरब क्रांति नाम से डाल दूंगा। आप उस वीडियो को जरूर देखना, क्योंकि आपको पता लगेगा कि ये कैसे अरब क्रांति आई और कहाँ से शुरू हुई और क्यों हुई। यहाँ पे आपको मोटा मोटा मैं बता देता हूँ। 21वीं शताब्दी में लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं तथा पश्चिम एशियाई देशों में लोकतंत्रीकरण के लिए नए विकास का उदय हुआ। इस प्रकार की परिघटना एक हुई जो कि ARAB SPRING के रूप में जानी जाती है, जिसका आरंभ 2009-10 में हुआ। कुछ जगह पे आपको 2009 लिखा मिलेगा, कुछ जगह पे 2010 मिलेगा, इसीलिए मैंने बट ये ऑब्लिक करके 2009-10 लिख दिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ तक आपको दो लाइनों तक कुछ भी नहीं समझना, इसको भूल जाओ बिल्कुल। यहाँ से आपको समझना है। देखो ट्यूनेशिया में क्या हुआ, एक, एक आंदोलन हुआ ट्यूनेशिया नाम के देश में, और धीरे धीरे वो अरब देशों की तरफ फैलने लगा। इसी को ARAB SPRING कहा जाता है, ठीक है। ट्यूनेशिया में एक आंदोलन शुरू हुआ और वो अरब देशों में फैलने लगा, तो उसको ARAB SPRING कहा जाता है। तो यहाँ की जनता, ट्यूनेशिया की जो जनता थी वो भ्रष्टाचार से परेशान थी, बेरोजगारी से परेशान थी, निर्धनता से परेशान थी, तानाशाही शासन से परेशान थी। मैं एक पॉइंट लिखना भूल गया हूँ, आप लिख सकते हो। तानाशाही शासन था वहाँ पे, तानाशाही शासन से परेशान थी। तो इसलिए क्या हुआ, यहाँ पे एक संघर्ष हुआ जो बाद में एक राजनीतिक आंदोलन के रूप में परिवर्तित हो गया, क्योंकि जनता जो थी वो समस्याओं से और निरंकुश तानाशाही शासन जो था उस, उस उसको मतलब ये जो आंदोलन है उसको तानाशाही शासन का परिणाम मानती है, क्योंकि यहाँ पे बेकार शासन था, इसीलिए जनता इसके खिलाफ हो गई। ट्यूनेशिया में जो लोकतंत्र की मांग उठी, फिर वो धीरे धीरे मुस्लिम देशों में भी फैल गई, वहाँ पे भी लोकतंत्र की मांग उठने लगी। हुस्नी मुबारक जो यहाँ पे शासन कर रहे थे, ठीक है, 1979 के बाद से सत्ता में थे, इन्होंने लोकतांत्रिक विरोध प्रदर्शन, प्रदर्शन देखा तो इन्होंने क्या करा, इस्तीफा दे दिया, यानी ये सत्ता से हट गए। इसके बाद यमन, बहरीन, लीबिया, सीरिया जैसे देशों में भी ये देखा गया, वहाँ पे भी लोगों ने लोकतांत्रिक सरकार की मांग करनी शुरू कर दी। तो ये तो था ARAB SPRING। अब यहाँ पे मैंने आपको स्टोरी नहीं बताई, आपको बता दिया है सीधा सीधा कि ट्यूनेशिया नाम के देश से शुरू हुआ और धीरे धीरे अरब देशों में फैलने लगा। क्यों हुआ था? भ्रष्टाचार के खिलाफ, बेरोजगारी के खिलाफ, निर्धनता के खिलाफ, तानाशाही शासन के खिलाफ, ठीक है। और क्या मांग थी? लोकतांत्रिक शासन की मांग थी, ये था। बस ये तीन पॉइंट आपको याद रखने हैं। अब ARAB SPRING के उद्देश्य क्या थे ये याद रखना है, क्योंकि पेपर में आएगा, ये न्यू टॉपिक है, आपकी बुक में नहीं मिलेगा, याद रखना।
तो देखो ARAB SPRING के उद्देश्य थे शासन व्यवस्था को सुधारना, लोकतंत्र की स्थापना पर बल देना, ठीक है, लोकतंत्र की स्थापना पर बल देना, शिक्षा, विकास, रोजगार के लिए मांग की गई थी और समानता की बात की गई थी। ये चीजें इनको चाहिए, ये इसके उद्देश्य थे। अब एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि ARAB SPRING के कारण क्या है, तो कारण थे गरीबी, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, सोशल मीडिया का प्रभाव, सत्तावादी शासन का विरोध, ये सभी कारण है, इसीलिए ARAB SPRING जैसा आंदोलन हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो हमारा chapter है ये खत्म हो जाता है। जितने भी एडिट टॉपिक हैं या जो भी न्यू टॉपिक हैं वो सारे आपको कराए हैं, इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। अगर आपको समझ में नहीं आया, कुछ भी समझ में नहीं आया, मान लो कोई छोटा टॉपिक भी समझ में नहीं आया, तो आप वीडियो को कम से कम दो से तीन बार देखो, आपको समझ में आ जाएगा। Chapter 1 की वीडियो जरूर देखनी है जो मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, और ARAB SPRING का पूरी स्टोरी जरूर देखनी है क्योंकि वो वीडियो बहुत ज़्यादा चली थी, लोगों ने बहुत पसंद की थी। ARAB SPRING की वीडियो जरूर देखनी है, इंपॉर्टेंट है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को। जय हिंद, जय भारत।